अलिवूट से लेके टेलिविजन इंडिस्ट्रीज तक रमजान के महीने में सभी को एक ही इवेंट का बेसबरी से इंतजार रहता है जहां पर तकरीबन सारे ही सेलिब्रिटीज एक साथ नजर आते हैं और ये इवेंट है बाबा सिद्धिकी की इफ़तार पार्टी जो बिती इस पार्टी में अपनी पूरी टीम के साथ पहुचे थें इसके साथ साथ बॉलिवूट से लेके हॉलिवूट तक सभी सेलिब्रिटीज इसमें शिरकत करते हुए नजर आएं लेकिन इन सभी खोशियों के बीच एक ऐसा वीडियो तीजी से वाइरल हो रहा है जिसको देख कर फैंस का फूट रहा है गुसा दरसल ये वीडियो है सना खान का सना खान को खीच कर ले जाते हुए उनके पती मुफ्ती अनस की जम कर टूलिंग की जा रही है शोशल मीडिया पे जबकि एक्ट्रेस बता दे एक्ट्रेस प्रेगनेंसी के कारण चलने में मुश्किल हो रह है कि एक्ट्रेस के पती यानि अनस किस तरीके से सना खान को खीच कर लेके जाते हुए नजर आ रहे हैं जिसके बाद अब इफ्तार पार्टी के कई वीडियो शेयर किये गए जिसमें सभी सेलेब्स पेपराजी को पोस्ट देते हुए नजर आये लेकिन इस बीच अचानक स एक वीडियो सना खान और उनके पती अनस का नजर आया सना प्रेग्नेंट है और बुर्खा पहनने के बावजूद उनका बेबी बंप साफ नजर आ रहा है यहां हम देख सकते हैं कि इफ्तार पार्टी में एंट्री लेते सना और अनस रुके ही नहीं बलकि सीधे चले गए यहां अनस सना को तेजी से लग भग खीचते हुए नजर आये जबकि बेहाल एक्ट्रेस कह रही थी मुझे चलने में तकलीफ हो रही है बस यह बाते देखकर जैसे ही लोगों ने इस वीडियो को देखा सुशल मीडिया पे अनस की जम कर ट्रोलिंग शुरू कर दी गई एक यूजर ने तो लिखा नॉनसेंस वैवार दूसरे एक और यूजर ने लिखा बेचारी को सांस तो लेने दो यार दूसरे एक और यूजर ने लिखा ही यहां पर कई लोग सना की हालत पर तरस खा रहे हैं और उनके नोन आर्गुमेंट पती की क्लास लगा रहे हैं जिसके अब सना खान सामने आए और सना खान ने सफाई पेश की है सना ने कहा मैं जानती हूँ कि ये वीडियो देखने वाले को अजीब लगेगा और मुझे भी लेकिन मामला ऐसा था कि जब हम गाड़ी से बाहर आए तो हमारा ड्राइवर हमारे ड्राइवर से कॉंटेक्ट तूट म पानी पी सकूँ मैंने उनसे जल्दी चलने के लिए कहा था इसलिए प्लीज आप सब लोग गलत धंक से ना देखे सना खान की सफाई के बाद कुछ लोग सना को भी ट्रोल करती हुए नजर आए क्योंकि वीडियो में साफ दिख सकता है कि अनस जो है वो जिस तरीके से पीचकर सना को लिकी जा रहे हैं लोग को ये वहवार बिलकुल भी नागवार गुजर रहा है फिलाल आप क्या कहना चाहोगे इस पुरी कॉंट्रवर्सी पे लिखिएगा जरूर अपना ओपीनियन कमेंट बॉक्स में और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक् करता है।